गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों को Django सीखने के लिए कितनी Python आनी चाहिए। अब ये आप यकीन नहीं मानोगे, इस चैनल पर सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवालों में से एक है। और यार ये सवाल भी बहुत ज्यादा लेजिट है, क्योंकि इस सवाल में कुछ गलत नहीं है। आप लोगों को कितनी Python आनी चाहिए ये मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता देता हूँ। Django सीखने के लिए कितनी Python आनी चाहिए इस चीज को समझने के लिए ये जान लेते हैं कि Django में हम करेंगे क्या। जब हम Django को इंस्टॉल करेंगे और उसको एज अ फ्रेमवर्क इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तब हम लोग क्या करेंगे। आप लोग पिप इंस्टॉल Django करोगे, Django को आप लोग इंस्टॉल कर लोगे सबसे पहले, ठीक है। ये करने के बाद क्या होता है, Django क्या करता है, आप Django की मदद से एक प्रोजेक्ट को जनरेट करते हो, एक Django project बनाते हो। और वो क्या होता है Django project, पहले से लिखा लिखाया कुछ Python कोड, पहले से लिखा लिखाया कुछ Python कोड जो कि काफी कॉम्प्लेक्स होता है और उसको समझने की जरूरत नहीं है, ये मैं आप लोगों को बता दूं पहले ही, उसको समझने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब आप उसमें अपना एडिशन करेंगे, अपना कस्टमाइजेशन देंगे उसमें, यानी कि आप उस कोड को अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से शेप देंगे। जैसे मान लो मैंने ई कॉमर्स वेबसाइट बनवाई हुई है अपने Django कोर्स में, तो मैंने उसको ई कॉमर्स में कन्वर्ट किया। मैंने एक टेक्स्ट यूटिलिटी वेबसाइट बनाई थी जब अपने कोर्स में, तब उसमें मैंने उसको टेक्स्ट यूटिलिटी वेबसाइट के तौर पर मैंने उसको कन्वर्ट किया। और अगर आप लोग कोई दूसरी वेबसाइट बना रहे हो सोशल नेटवर्क वगैरह, तो आप उसके हिसाब से कोडिंग करोगे। तो करते क्या है Django में, अगर आपने स्टार्ट नहीं करी है Django तो मैं बता दूं कि एक बॉयलर प्लेट यानी कि जो पहले से लिखा लिखाया कोड है वो जनरेट हो जाता है। उसके बाद आप लोग क्या करते हैं कि आप लोग अपना कोड ऐड करना चालू करते हैं। कहां से शुरू करोगे आप? सबसे पहले जाओगे settings dot P Y पर। अब settings dot P Y में कुछ प्री डिफाइंड वेरिएबल्स, डिक्शनरीज और लिस्ट होता है। अब Python अगर आप लोग सीख रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि वेरिएबल क्या होता है, डिक्शनरी क्या होता है, लिस्ट क्या होता है Django में आने से पहले। क्योंकि इससे पहले अगर Django में आए आप, आप कहोगे यार ये क्या है, ये पैरेंथेसिस से क्या होता है, आप कहोगे कर्ली ब्रेस से क्या होता है, फिर आप लोग कहोगे ये स्क्वायर ब्रैकेट से क्या होता है। ये सब चीज़ें अलग अलग आप लोगों को दिखेंगी, लेकिन ये कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपली आपको मेरे learn Python in one video में मिल जाएगा। एकदम मैंने टू द पॉइंट उतना ही बताया हुआ है कि भाई ये डिक्शनरी होती है, ये चीज़ लिस्ट होती है, ये चीज़ जो है टपल होती है। लिस्ट, डिक्शनरी, टपल, ये आपको आना ही आना बनता है, क्योंकि फिर आप जब टेम्पलेट्स की डायरेक्टरी ऐड करते हो सेटिंग्स डॉट पाई में, उसके अंदर एक लिस्ट होती है, तो वो सब कॉन्सेप्ट आपको पता होने चाहिए। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि डिक्शनरी के अंदर लिस्ट आप डाल सकते हो Python में, क्योंकि ऐसे कॉन्सेप्ट आपको सेटिंग्स डॉट पाई में मिल जाएंगे। Django की सेटिंग्स डॉट पी वाई फाइल जो होती है उसमें प्रोजेक्ट स्पेसिफिक सेटिंग्स होती है, जैसे कि टेम्पलेट कहाँ पर है आपकी एच टी एम एल वाली, आपकी स्टैटिक फाइल्स कहाँ पर हैं, फिर स्टैटिक फाइल का जो यू आर एल है वो क्या यूज़ करोगे आप, वो सारी चीज़ें आपकी Django की सेटिंग्स डॉट पाई में होती है। चलो मान लो आपने वो भी चेंज कर ली, एडिटिंग करनी होती है, वेरिएबल तो बने बनाए होते हैं, तो वेरिएबल, डिक्शनरी, टपल और लिस्ट मौजूद है Python में, ये पता है अगर आप लोगों को, तो वो तो आप एडिटिंग कर ही लोगे उसकी, वो तो बिल्कुल आप तो जानते ही हो फिर मतलब क्या करना है उसमें। आप लोगों को बैक स्पेस के दो चार फटके लगाने हैं और अपना जो है जो भी आप डालना चाहते हो स्टैटिक यूआरएल और जो भी आप लोग यूज़ करना चाहते हो एज अपना टेम्पलेट और कहाँ पर आप अपनी टेम्पलेट की जो फाइल्स हैं वो रखोगे, वो सब आप कहाँ रखना चाहते हो, ये सब आप लोग वहाँ पर कॉन्फ़िगर कर दोगे, ठीक है। चलो इतना आपने कर लिया। अब इसके बाद आपको क्या करना पड़ता है, यूआरएल पैटर्न्स में आना होता है और वो होती है प्रोजेक्ट की U R Ls dot P Y file. तो U R Ls dot P Y file जो होती है उसमें आप बताते हो कि भाई अगर कोई यूजर आएगा मेरे होम पेज पर तब उसको क्या दिखाना है, कोई आएगा स्लैश होम पर तब उसको क्या दिखाना है, कोई आएगा स्लैश ब्लॉग पर तब उसको क्या दिखाना है। और इसके लिए आप एक Django ऐप क्रिएट करते हो। अब आप कहोगे अभी क्या क्रिएट किया था, वो प्रोजेक्ट था। एक प्रोजेक्ट के अंदर एक ऐप होती है Django में, और वो ऐप के अंदर आप लोग क्या करोगे कि यूआरएल पैटर्न्स बनाओगे। अब ये यूआरएल पैटर्न्स क्या होंगे, ये डायरेक्टली लिंक होंगे व्यू से। व्यू क्या होता है, व्यू Python कोड होता है जो कि एग्जीक्यूट होके अपना मसाला यानी कि अपने वेरिएबल से टेम्पलेट को पास कर देता है। अब ये सब हो सकता है आपको समझ में ना आए, लेकिन मैं बस यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को एक फाइल से दूसरी फाइल में इंपोर्ट करना आना चाहिए, और अगर आपको इंपोर्टिंग नहीं आती है तब आप लोग को बहुत प्रॉब्लम होगी। क्यों? क्योंकि आप लोग का जो views dot P Y है वो आप इंपोर्ट करोगे, उसके स्पेसिफिक फंक्शंस इंपोर्ट करोगे अपनी URLs वाली फाइल में, और आप लोग इंपोर्ट करोगे अपने सेटिंग्स के वेरिएबल को अलग-अलग फाइल्स में, तब आपको इंपोर्ट का ही कॉन्सेप्ट अगर नहीं पता तब वहां आप फंस जाओगे। इसलिए एक फाइल से दूसरी फाइल में वेरिएबल्स, फंक्शंस और क्लासेस भी अगर आप जानते हो तो अच्छी बात है, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंपोर्टिंग ऑफ क्लासेस को छोड़ दो, वैसे एक ही तरीका है, जैसे आप वेरिएबल्स और फंक्शंस को इंपोर्ट करते हो वैसे आप क्लासेस को भी इंपोर्ट करते हो, तो उसमें कोई वहाँ डिफरेंस आपको मिलने वाला नहीं है। लेकिन वेरिएबल्स और फंक्शंस को एक फाइल से दूसरी फाइल में कैसे इंपोर्ट करना है इसका ज्ञान आपको पूरा होना चाहिए। चलो आपने तभी सीख लिया, ठीक है, अच्छे से सीख लिया। अब क्या आता है, अब नेक्स्ट स्टेप क्या है और वो कौन से कॉन्सेप्ट हैं जो आने चाहिए Python के। अब एक बार आप जब फंक्शन बनाओगे अपने views dot py के अंदर, तो वहां पर आप लोगों को फंक्शन के अंदर आर्ग्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, उनको मैनिपुलेट करना पड़ेगा और फाइनली एक कॉन्टेक्स्ट बनाकर टेम्पलेट को पास करना पड़ेगा। और वो जो कॉन्टेक्स्ट आप टेम्पलेट को पास करोगे वहां पर आप लोगों को उसको पार्स करना पड़ेगा, ठीक है। पास और पार्स अलग-अलग है। पास का मतलब पास कर रहे हो यानी कि दे रहे हो टेम्पलेट को, और पार्स का मतलब है उसको समझना, जो टेम्पलेट है वो समझेगी उन वेरिएबल्स को। तो ये दो काम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोगों को क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स नहीं भी पता है तो यहाँ तक आप कर लोगे, लेकिन क्लास की जानकारी क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है ये मैं बताता हूँ। अब देखो, अगर आप एक ऐसी साइट बना रहे हो जिसमें आपको सिर्फ एक सिंपल सा बैकएंड चाहिए और आप स्टैटिक फाइल्स ही सर्व कर रहे हो, जो कि रेयरली होता है क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आप डेटाबेस में डालोगे डालोगे, मैं लिख के दे दूँगा आप लोगों को कागज़ के टुकड़े पे, आप डालोगे ही डालोगे, ठीक है। एक थोड़ी सी भी कॉम्प्लेक्स वेबसाइट बना रहे हो यार, एक कॉन्टैक्ट फॉर्म तो हो गई ना, तो डेटाबेस के साथ तो इंटरेक्शन करना पड़ेगा। अब सेटिंग्स डॉट पी वाई को आप बताते हो कि यार मैं जो हूँ ये वाला डेटाबेस यूज़ करने वाला हूँ। अगर माई सीक्वल यूज़ कर रहे हो तो बताते हो ये यूज़र नेम, ये पासवर्ड। सीक्वलाइट कर रहे हो तो बाय डिफॉल्ट जो सीक्वलाइट ही होता है तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो खुद ही ले लेता है। बहुत अच्छी बात लगती है मुझे Django की कि मेहनत कम से कम होती है, जितना चाहिए उतना काम करते हो बस आप। फ्लास्क में क्या होता है कि आपको मेहनत करवाता है फ्लास्क, डेटाबेस आपका होता है, सब कुछ आपका होता है। Django में बहुत कुछ लेके आता है, वो स्पून फीडिंग करता है Django, तो बिगिनर के लिए Django बहुत अच्छा है। हाँ ये है कि ये सब जो Python के कॉन्सेप्ट्स हैं वो थोड़ा मुश्किल बना सकते हैं, लेकिन ये है कि जितने कॉन्सेप्ट अभी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ ना, वो अगर आपने सीख लिए तो पक्के के पक्का आप Django बहुत अच्छी तरह से सीख जाओगे। अब एक बार जब आप लोग डेटाबेस बता देते हो Python को, यानी कि Django को, कि यार मैं ये डेटाबेस यूज़ करूँगा, उसके बाद आपको बताना पड़ता है कि क्या आप स्टोर करने वाले हो अपने डेटाबेस की टेबल में, क्या नाम होगा टेबल का। तो वो चीज़ आप डिक्लेयर करते हो क्लासेस से, ठीक है। तो आप क्लास बनाते हो। जैसे मान लो कि मेरी जो टेबल है उसका नाम है कॉन्टैक्ट, मैं लोगों की कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन स्टोर करना चाहता हूँ, उसमें मैं उनका नाम, उनका एड्रेस और उनका जो और भी चीज़ें होती हैं यार, क्या होती है, ईमेल आईडी होती है, फ़ोन नंबर होता है, जो भी डिटेल्स कलेक्ट करना चाहते हो आप, वो डिटेल्स आप लोग बनाओगे एक क्लास के तौर पर। एक क्लास का नाम आप दोगे कॉन्टैक्ट, और उसके अंदर आप लोग कुछ वेरिएबल्स बनाओगे, कुछ क्लास वेरिएबल्स बनाओगे, और आप बताओगे कि भाई ये जो नाम है, ईमेल है, ये सब चीज़ें मैं स्टोर करना चाहता हूँ। तो आपको क्लास क्या पूरी आनी चाहिए, पूरी ऊप्स आनी चाहिए? नहीं, आपको क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स में बस इतना पता होना चाहिए कि क्लास कैसे बनती है। फिर उसके बाद आप लोगों को बस इतना पता होना चाहिए कि उस क्लास का एक ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं। अब आपको अगर ऊप्स नहीं पता तो मेरा Python In One Video एक बहुत अच्छा उदाहरण है इस चीज़ का कि कितना चाहिए Django सीखने के लिए। मैं सेफली ये बात आपको बोलता हूँ कि अगर आपने मेरा learn Python in one video देख लिया तो वो वीडियो देखने के बाद, जो कि मैंने डाला हुआ है Python ट्यूटोरियल इन हिंदी के नाम से, वो वीडियो देखने के बाद आप Django स्टार्ट कर पाओगे। बट इट्स ऑलवेज गुड कि आप अपनी स्किल्स को जो है आगे बढ़ाओ। तो एक बार आपने क्लास कैसे बनाते हैं ये देख लिया और उस क्लास का ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं ये देख लिया, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। क्लास क्या होता है, एक ब्लूप्रिंट होता है, एक टेम्पलेट होती है जिससे ऑब्जेक्ट बनता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो आप जाते हो ना डेंटिस्ट के पास, या फिर आप लोग जाते हो कहीं हॉस्पिटल में, या फिर कहीं आप जाते हो स्कूल में एडमिशन लेने के लिए, तो क्या होता है, फॉर्म होता है, बोलते हैं कि भाई फीडबैक फॉर्म भर दो। फीडबैक फॉर्म क्या है, एक टेम्पलेट है जिसकी मदद से कोई भी फीडबैक फॉर्म जो है भर सकता है। उसमें सब चीज़ें लिखी हुई हैं, आपको हमारी सर्विस कैसी लगी, ये कैसा था, वो कैसा था। लेकिन, लेकिन एट द सेम टाइम वो एक व्यक्ति के द्वारा भरा हुआ फीडबैक फॉर्म वो क्या है, वो है हमारा ऑब्जेक्ट, यानी कि वो एक एंटाइटी हो गई जो कि इस टेम्पलेट की मदद से बनाई गई है। सिमिलरली क्लास जो होती है वो टेम्पलेट होती है, ऑब्जेक्ट होता है एक एंटाइटी जो इस टेम्पलेट की सहायता से बनाई गई। तो वो ऑब्जेक्ट्स आपको पता होने चाहिए कि कैसे बनाते हैं, बस इतना जान लो क्लास कैसे बनाते हैं, उसके अंदर आप डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस ये सब चीज़ें कैसे लिखते हैं ये जान लो, और उसी के साथ साथ ऑब्जेक्ट कैसे बनता है बस ये जान लो। अब यहाँ पर क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट्स आप लोगों को इसलिए भी आना चाहिए कि जब आप एक टेबल को क्वेरी करोगे, जब आप Django के ORM को यूज़ करोगे जो कि आप लोगों को टेबल से डेटा निकालने में सहायक होता है, उससे जब आप डेटा निकालोगे तब वहाँ पर क्या होगा कि आपको मिलेगा क्वेरी सेट ऑब्जेक्ट, वो एक ऑब्जेक्ट होगा और आपको उसकी प्रॉपर्टीज को एक्सेस करना पड़ेगा डॉट ऑपरेटर लगा के, जो कि सिंपल होता है, एकदम एकदम सिंपल होता है। जैसे कि मान लो एक कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट है, तो मैं उसका जो नाम है कॉन्टैक्ट, मान लो सी वन नाम है उस ऑब्जेक्ट का, तो मैं सी वन डॉट नेम करके उस कॉन्टैक्ट ऑब्जेक्ट का नाम पता कर सकता हूँ। तो वो सब चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। लेकिन इतना अगर आप लोगों को आ गई Python तो आप Django स्टार्ट कर सकते हो और फिर Django आपके Python मास्टरी की वजह बन सकता है और वजह बन जाएगा अगर आप लोगों ने लगन लगाई तो। मैं फिर बोलूँगा इस बात को कि एक बार इतना Python सीख के अगर आप लोग Django में आके अच्छी अच्छी वेबसाइट्स बनाने लग जाते हो तब आपको आने लग जाएगा एक्साइटमेंट, आप लोगों को आने लगेगा मज़ा, और वो मज़ा वेबसाइट्स को बनाने का और अच्छी अच्छी वेबसाइट्स को डेवलप करके आप लोग Python के मास्टर बन सकते हो। तो ये एक राउट जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग हो जाता है कि आप पूरा Python सीखो फिर आप Django पढ़ो, उससे अच्छा है कि इतना Python सीख लो कि Django पढ़ने लायक बन जाओ, फिर Django पढ़ पढ़ के Python सीख लो। कैसा लगा बताओ? तो ये चीज़ जो है बहुत इंटरेस्टिंग मुझे लगती है और मैंने अपने कई काम इस प्रिंसिपल को बहुत इंप्लीमेंट किया लाइफ में कि यार बस इतना सीख लो कि ये हो जाए, फिर मास्टरी हासिल कर लो। कैसे मास्टरी हासिल कर लो यार, यहाँ पे फंसोगे आप, Python के कोई वेरिएबल फंसाएंगे आपको, एरर्स आएंगे, ये होगा वो होगा, और बीच बीच में आके आप Python का कोर्स भी करते रहो। मेरा मैंने Django Python दोनों डाला हुआ है, लेकिन इससे पहले कि मैं आप लोगों को बताऊं Django, Python और ये सब कोर्स मेरे पास उपलब्ध है, आप चेकआउट कर लेना, उसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा। आप लोग नीचे चैनल पे क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाके देख लेना क्या क्या कोर्सेज अवेलेबल हैं, बहुत कुछ अवेलेबल है मेरे पास। लेकिन यहाँ पर मैं एक ऐसी बात के बारे में बात करना चाहता हूँ जिसके बारे में लोग बात नहीं करते हैं, और वो है कि Django सीखने के लिए कितना Python चाहिए ये तो लोग पूछते हैं, लेकिन ये कोई नहीं पूछता कि यार और क्या चाहिए Django सीखने के लिए। आपको HTML और CSS भी तो आनी पड़ेगी। अगर फ्रंट साइड की स्क्रिप्टिंग आप लोग कर रहे हो तो JavaScript कौन करेगा? तो वो चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है कि भाई Django एक बैकएंड फ्रेमवर्क है। Django आपका HTML CSS आपको उतनी जनरेट करके नहीं देगा कि आप लोग बहुत अच्छी अच्छी वेबसाइट बना दो। हाँ, आपका जो एडमिन पैनल है वो Django खुद जनरेट करेगा, हाँ उसकी JavaScript भी वो जनरेट कर देगा, हाँ आपको बहुत सारी टेम्पलेट्स भी मिल जाएंगी Django के अंदर, लेकिन अपना कस्टम फ्रंट एंड आपको लिखना है तो कोई Django थोड़ी ना लिख के देगा, कोई Django मैजिक थोड़ी ना आपका होगा कि Django मेरा पोर्टफोलियो बना दो और वो पोर्टफोलियो वेबसाइट आपको बना के दे दे। ये टेक्नोलॉजी अभी आई नहीं है, कभी आएगी तो वीडियो बना के बता दूंगा, लेकिन अभी नहीं आई है, ठीक है। तो आपको फ्रंट एंड सीखना ही पड़ेगा।
Basic H T M L C S S, या फिर आप फ्रेमवर्क यूज़ कर लो जो कि मैं कराता हूँ अपने कोर्सेज में कि बैक एंड की बात चल रही है तो वहाँ पे मैं H T M L C S S तो नहीं घुसाऊंगा बीच में से, तो मैं क्या करता हूँ बूटस्ट्रैप यूज़ कर लेता हूँ। बूटस्ट्रैप क्या होता है, लिखी लिखाई H T M L C S S JavaScript है जिसको कॉपी पेस्ट करके आप चिपका सकते हो और बहुत अच्छी भी यार, अच्छा काम करती है, रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बनवाती है। लेकिन ये बात आपके कान में डालना मेरी जिम्मेदारी थी कि H T M L C S S और जावास्क्रिप्ट भी आनी चाहिए अगर बहुत अच्छी वेबसाइट बनाना चाहते हो। अगर ठीक ठाक दिखने वाली वेबसाइट बनाना चाहते हो तो H T M L C S S, लेकिन फ्रंट एंड पर अगर बहुत सारी हरकत हो रही है यानी कि फ्रंट एंड की स्क्रिप्टिंग लगेगी तो जावास्क्रिप्ट भी आनी चाहिए भाई। और कितनी लगेगी स्क्रिप्टिंग, डिपेंडिंग अपॉन दैट आपको उतनी जावास्क्रिप्ट आनी चाहिए। लेकिन एक बात बताऊं आपको, बूटस्ट्रैप इतना पावरफुल है कि आपको अच्छी से अच्छी प्रोफेशनल से प्रोफेशनल वेबसाइट बना के दे देगा और आपको H T M L C S S JavaScript में उतना अपना दिमाग लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। सिर्फ फॉर द मीन टाइम, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सीखना बेकार है, मैं ये कह रहा हूँ कि सिर्फ जिस टाइम पर आप Django कर रहे हो और वेबसाइट्स बना रहे हो Django की मदद से, वो ब्लॉकर नहीं रहेगा आपको, वो ब्लॉक नहीं करेगा आपको। H T M L C S S JavaScript को रिप्लेस कर दो बूटस्ट्रैप से तब तक के लिए जब तक आप Python Django में अपना फोकस दे रहे हो। और फ्यूचर में कभी ज़िंदगी बहुत बड़ी है, H T M L C S S JavaScript भी सीख लेंगे, ठीक है। इस तरह का माइंडसेट जो है आप लोगों को बहुत आगे लेकर जाएगा। एक चीज़ पर फोकस करके उसको आप एक लेवल तक सीख लो और वैसे वैसे आप आगे बढ़ो। एंड आई होप कि आप लोग को ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, आप लोग को मैंने एड्रेस कर दिया होगा ये बात कि कितना Django सीखने के लिए Python आपको चाहिए। Python आप लोगों को जितना मैंने बताया इस वीडियो में उतना आ गया तो आप Django सीखने के लिए क्वालिफाई करते हैं। गो अहेड और Django सीखना आप स्टार्ट कर दो। मेरे पास Python का कोर्स भी है, Python का वन वीडियो भी है, Django का कोर्स भी है, Django का एक वन वीडियो भी है, थोड़ा लंबा है वो, ढाई तीन घंटे का वीडियो है, बट उसमें मैंने सब कुछ कवर किया है। आपको मैं रिकमेंड करूंगा, टाइम अगर आपके पास है तो आप लोग पूरा कोर्स मेरा स्टार्ट करो Python का, Django का भी फुल कोर्स स्टार्ट करो। और उसी के साथ साथ यार इस वीडियो को लाइक भी कर दिया करो और अपने दोस्तों के साथ जो मेरी प्लेलिस्ट है कोर्स की उनको आप अगर शेयर करोगे तो मैं आप लोगों के लिए इस तरह का और भी कंटेंट लेकर आ पाऊंगा। तो आई होप कि आप लोग मेरे वीडियोस को शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ, और वीडियोस ना शेयर करके आप प्लेलिस्ट को शेयर कर दें तो ज़्यादा हेल्प होगी उन लोगों की भी जिनके साथ आप शेयर करते हैं, और मेरी भी, मैं आप लोगों के लिए इस तरह का और कंटेंट लेकर आ पाऊंगा। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.